नमस्का दोस्तो आप सुभी गामा चेनल पस्वागत आज मैं बगेरा की बर्माणी माता के मंदिर में आया हूँ सुना है कि बर्माणी माता ने नया सवरूप लिया है अमार गाउं के पास में ये बगेरा गाउं जो कि मैं आप सभी को दर्सन कराने के लिए आया हूँ ये ग सबसे बहले तो एक बार फिर से ब्रमाणी मातागी उस सवरूप को दसन कीजी जिन सवरूप के दसन अब तक आप करते आए हैं यह मातागी वो सवरूप दसन है जो अंडे वर्स यह रूप और भक्त जन दसन करते हैं मूर्मानी मूर्ती में चांदी का निर्मान कराने के लिए मैजमेंट लिया जा रहा था उस दोरा में कई वर्स से चोलग का कामी का चड़ा आ रहा था तो हो आचाना हटने लगा मूर्ती का मूर सुरूर आकामने आया है, माना जाता है कि सो भरस के बाद ये चमतकार हुआ है माना जाता है कि बर्माणी माता के चार भुजा वाली है, मूर तैय और पूरा सिरी वेसा का वेसा ही है बर्माणी माता का नया सुरूर देखकर भक्तित और चिंकित रह गए वो सभी ब्रमाणी माता के देशन करने के लिए आ रहे हैं दूर दूर से मना लेता है कि ब्रमाणी माता का सोजूर देखने के लिए देशन करने के लिए आ रहे हैं सो सालों के बार बदला आए ये चमतकार से कम नहीं है वक्तों को पता चलते ही काफी दूर दूर से देशन करने के लिए आ रहे है बताया जा रहा है कि ब्रमाणी मता का माप लेने के लिए आयते तो इनको संकेत हुआ और लब गेर रूप मता रहने का रूप रात के नो बजे से बारा बजे के बीच में बतला है मता का जो रूप चेंज हुआ है वो एक अड़भुत रूप रिशाल दर्शन दे रही है समस्ट ग्रामवाशी इससे बहुत प्रसंद कित है माता का शुरूप एक माल्याकाल आवस्टा ने हुआ है और हम पुजारी जो है ब्रमानी माता की पुजारी इससे हजार वर्ष से हम इसकी सेवा पुजा करते आ रहे हैं हमारी पीडिया करते आ रही है और हमने भी अपने जीवन में ये पहला आज माता का रूप देखा है पुर्ट करपा सब सज्जनों पे रहती है और सो साल के अंदर माताशरी आटोमेटिक अपना चोला बदलती है और प्रतिक्स गाउवालों ने सबने देखा और में भी वहीं मुझूद था माताशरी ने आटोमेटिक अपने आप चोला परिवतन किया आटोमेटिक्स प्राइब कर देखा है गिंदी गदीर